Hello everyone, welcome to IAS PCS Centre. This is Prashant Kumar. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अक्टूबर महीने की बिहार करंट अफेयर को डिस्कस करूंगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, टीम IAS PCS Centre के द्वारा प्रत्येक महीने की monthly wise bihar current affairs को आप लोगों के साथ डिस्कस किया जाता है। एक सेपरेट प्लेलिस्ट यूट्यूब चैनल पे bihar current affairs के नाम से बना हुआ है। प्रीवियस मंथ के सारे वीडियोज वहां पे अवेलेबल हैं। तो आज हम लोग अक्टूबर 2024 की bihar current affairs को डिस्कस करेंगे। सत्तरवीं bpsc prelims के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है, तो आप लोग काफ़ी गंभीरता से इस वीडियो को सुनेंगे। आइए हम लोग डिस्कशन शुरू करते हैं। पहला टॉपिक है, आरा के प्रतीक ने यूएन अवार्ड जीता है। यह जो यूएन अवार्ड आरा के प्रतीक को मिला है, वह अवार्ड का नाम है UN robotics for good youth challenge in India 2024 पुरस्कार। ठीक है, यह यूएन के किस विंग के द्वारा दिया गया है? तो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के द्वारा, यानी कि आईटीयू के द्वारा यह अवार्ड आरा के प्रतीक को प्रदान किया गया है। यह अवार्ड क्यों प्रदान किया गया? तो भूकंप से बचने को लेकर इन्होंने एक मॉडल को प्रस्तुत किया था, उसी मॉडल के आधार पर इनका चयन किया गया है और इन्हें आरा के प्रतीक कुमार को यूएन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो अवार्ड का नाम किस संस्था के द्वारा प्रदान किया गया और क्यों दिया गया, इन तीनों चीज़ों को आप लोग ध्यान रखेंगे। तो अवार्ड का नाम है UN robotics for good youth challenge in India 2024 ITU international telecommunication union के द्वारा दिया गया, भूकंप से बचने को लेकर प्रस्तुत मॉडल के आधार पर। अगला है, एनएसएसओ की रिपोर्ट के अनुसार हिंदी पट्टी राज्यों में ऑनलाइन बैंकिंग में बिहार प्रथम स्थान पर है। ठीक है, आप लोग ध्यान रखेंगे, हिंदी पट्टी राज्यों में, यानी कि जो भी हिंदी भाषी राज्य हैं वहां पर ऑनलाइन बैंकिंग सुविधा प्रोवाइड कराने में बिहार पहले स्थान पर है। अगर बिहार का औसत प्रतिशत देखा जाए तो बिहार का औसत प्रतिशत है 24.6%, जो कि राष्ट्रीय औसत से थोड़ा सा कम है। राष्ट्रीय औसत का प्रतिशत है 25% और बिहार का औसत जो है वह 24.6% है। अगर बिहार में ग्रामीण बिहार को देखा जाए तो 23.2% ऑनलाइन बैंकिंग सुविधा और शहरी बिहार को, बिहार का एरिया देखा जाए तो 33.9%। ठीक है, तो एनएसएसओ के द्वारा हाल ही में रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार हिंदी पट्टी राज्यों में ऑनलाइन बैंकिंग में बिहार प्रथम स्थान पर है। बिहार का औसत जो है 24.6% है, वहीं राष्ट्रीय औसत 25% है। बिहार में अगर ग्रामीण बिहार का देखा जाए तो 23% और शहरी बिहार का देखा जाए तो लगभग 34%। अगला है, स्वच्छता में नवाचार के लिए देश भर के टॉप 15 शहरों का चयन हुआ है, जिनमें से पटना जो है नौवें स्थान पर है। और इम्पोर्टेंट यह है कि बिहार का एकमात्र सिटी जो है वह पटना, जिसे इस रैंकिंग में शामिल किया गया है। गार्बेज फ्री सिटी का तमगा जो है वह पटना को प्रदान किया गया है। तो स्वच्छता में नवाचार के लिए देश भर के टॉप 15 शहरों में से पटना जो है वह नौवें स्थान पर है। डाक विभाग का राज्य का पहला केंद्रीकृत वितरण केंद्र की स्थापना पाटलिपुत्रा में की गई है। ठीक है, डाक विभाग के द्वारा राज्य का पहला केंद्रीकृत वितरण केंद्र की स्थापना कहां पर की गई? पाटलिपुत्रा में। हाल ही में ट्रैवल एंड टूरिज्म फेयर 2024 का आयोजन किया गया। कहां पर आयोजन किया गया? ट्रैवल एंड टूरिज्म फेयर 2024, इसका आयोजन ज्ञान भवन पटना में किया गया है और बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। केंद्रीय पर्यटन मंत्री भी इसमें शामिल हुए थे और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि 17 राज्य इसमें शामिल हुए। ठीक है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि हाल ही में ज्ञान भवन पटना में आयोजित किए गए ट्रैवल एंड टूरिज्म फेयर 2024 में देश के कितने राज्यों ने हिस्सा लिया? तो 17 राज्यों ने इसमें हिस्सा लिया है। उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया है। अगला है बिहार फिल्म कॉन्क्लेव 2024। बिहार में फिल्म इंडस्ट्री को प्रमोट करने के उद्देश्य से बिहार सरकार के द्वारा बिहार फिल्म कॉन्क्लेव 2024 लाई गई है। सॉरी, बिहार फिल्म कॉन्क्लेव 2024 का आयोजन किया गया। कहां पर इसका आयोजन किया गया? तो पटना में किया गया है 18 अक्टूबर को। ठीक है, इसका उद्घाटन उप मुख्यमंत्री विजय कुमार सिंह के द्वारा किया गया। और एक बात आप लोग ध्यान रखेंगे कि बिहार में फिल्म इंडस्ट्री को प्रमोट करने के उद्देश्य से बिहार सरकार के द्वारा फिल्म सिटी का भी निर्माण किया जा रहा है और हाल ही में सरकार के द्वारा फिल्म पॉलिसी भी लाई जा चुकी है। ठीक है, तो बिहार फिल्म कॉन्क्लेव 2024 इसका मुख्य जो उद्देश्य है बिहार में फिल्म निर्माण को प्रोत्साहित करना। इसका उद्घाटन विजय कुमार सिंह उप मुख्यमंत्री के द्वारा किया गया। 18 अक्टूबर को पटना में इसका आयोजन किया गया। अगला है मुख्यमंत्री बालिका कैंसर प्रतिरक्षण योजना। इस स्कीम का नाम आप लोग याद रखेंगे। स्कीम का नाम है मुख्यमंत्री बालिका कैंसर प्रतिरक्षण योजना। ठीक है, तो मुख्यमंत्री बालिका कैंसर प्रतिरक्षण योजना के तहत सर्वाइकल कैंसर से बचाव हेतु 9 से 14 वर्ष की बच्चियों को निःशुल्क एचपीवी टीका देने वाला पहला राज्य बना है बिहार। काफी महत्वपूर्ण है। ठीक है, आप लोग ध्यान रखेंगे, मुख्यमंत्री बालिका कैंसर प्रतिरक्षण योजना 9 से 14 वर्ष तक की बच्चियों को निःशुल्क एचपीवी टीका प्रदान किया जाता है और ऐसा निःशुल्क एचपीवी टीका प्रदान करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बना है। इसका उद्देश्य सर्वाइकल कैंसर से बचाव करना है। अगला है एक बहुत महत्वपूर्ण स्कीम को केंद्र सरकार के द्वारा अवार्ड प्रदान किया गया है और उस स्कीम का नाम है शक्ति कार्यक्रम। ठीक है, तो बिहार की शक्ति कार्यक्रम को केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा सम्मानित किया गया है। अब सवाल है कि शक्ति कार्यक्रम क्या है, तो शक्ति नाम से ही आपको लग रहा होगा कि महिलाओं को सशक्त करना शक्ति कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है। इसके तहत महिलाओं को ड्राइविंग लाइसेंस, ड्राइविंग सिखा, सिखाया जाता है। और यह जो स्कीम है शक्ति कार्यक्रम, वह बिहार कौशल विकास मिशन के द्वारा संचालित की जाती है। ठीक है, तो शक्ति कार्यक्रम के तहत ड्राइविंग के लिए महिलाओं को ट्रेंड किया जाता है, उनको प्रशिक्षित किया जाता है और प्रशिक्षित महिलाओं को पटना नगर निगम एवं ऑटोमोटिव कौशल विकास परिषद के सहयोग से चलाए जा रहे स्वच्छांगिनी कार्यक्रम के जरिए उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जाता है। ठीक है, तो शक्ति कार्यक्रम और स्वच्छांगिनी कार्यक्रम दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है। शक्ति कार्यक्रम के तहत महिलाओं को ड्राइविंग सिखाई जाती है, उनको कौशल प्रशिक्षण प्रशिक्षण प्रदान किया जाता है, स्किल ट्रेनिंग दी जाती है और जिन महिलाओं को शक्ति कार्यक्रम के तहत स्किल ट्रेनिंग दी जाती है उन महिलाओं को स्वच्छांगिनी कार्यक्रम के तहत आत्मनिर्भर बनाने का कार्य किया जाता है। और इसी शक्ति कार्यक्रम को हाल ही में केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा इसे अवार्ड प्रदान किया जा चुका है। ठीक है, तो चूंकि केंद्रीय केंद्र सरकार के द्वारा अवार्ड प्रदान किया गया है तो अपने आप में यह स्कीम जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला है बापू टावर का लोकार्पण। आप सभी जानते हैं कि हाल ही में 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर मुख्यमंत्री के द्वारा बापू टावर का लोकार्पण किया गया। बापू टावर का लोकार्पण किया गया है गांधी जी की 155वीं जयंती के अवसर पर। आप लोग ध्यान देंगे, 2 अक्टूबर 2024 को बापू टावर का लोकार्पण किया गया और इस अवसर पर गांधी जी की 155वीं जयंती थी। ठीक है, इसका शिलान्यास 2 अक्टूबर 2018 को किया गया था। इस समय गांधी जी की 150वीं जयंती थी। ठीक है, तो शिलान्यास किया गया 2 अक्टूबर 2018 को गांधी जी की एक सौ पचासवीं जयंती। लोकार्पण किया गया 2 अक्टूबर 2024 को गांधी जी की 155वीं जयंती। कहां पर इसका लोकार्पण किया गया? गर्दनीबाग पटना में अवस्थित है बापू टावर। इसकी कुल लागत एक सौ उनतीस दशमलव तीन आठ करोड़ यानी कि लगभग लगभग 130 करोड़ आप लोग रफ आइडिया में याद रखेंगे बापू टावर का कुल लागत है और इसकी ऊंचाई 101.87 फीट है। ठीक है, तो बापू टावर महत्वपूर्ण है, पटना के गर्दनीबाग में स्थित है। सरकारी अस्पतालों में मरीजों को निःशुल्क दवा वितरण करने में बिहार पहले स्थान पर है। ठीक है, सरकारी अस्पतालों में मरीजों को निःशुल्क दवा वितरण करने में बिहार कौन से स्थान पर है? पहले स्थान पर है। राज्य के जिला अस्पतालों में बेहतर ऑनलाइन सुविधा प्रदान करने में किशनगंज नंबर वन पर है और किशनगंज का अगर कुल हम लोग प्रतिशत देखा जाए तो 98.9% इसने स्कोर किया है। ठीक है, तो जिला अस्पताल जितने भी राज्य में जिला अस्पताल हैं जितने डिस्ट्रिक्ट में, तो उन जिला अस्पतालों में बेहतर ऑनलाइन सुविधा प्रदान करने में किशनगंज नंबर वन पे है और कटिहार जो है नंबर दो पे है। ठीक है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण है।
नीति आयोग के सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम ने बिपार्ड गया में भारत लैब की तर्ज पर विकसित बिहार जेन नेक्स्ट का उद्घाटन किया गया है। बिहार जेन नेक्स्ट, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपसे पूछा जा सकता है कि बिहार जेन नेक्स्ट लैब का उद्घाटन कहां पर किया गया, तो गया में। किसके द्वारा किया गया, तो नीति आयोग के सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम के द्वारा किया गया है। और इसके साथ साथ उन्होंने बिहार जेन नेक्स्ट लैब का तो उद्घाटन किया ही है, इसके साथ साथ गया में डाटा ड्रिवन गवर्नेंस संबंधी सम्मेलन में भी उन्होंने भाग लिया था नीति आयोग के सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम ने। और इसमें भी इंपॉर्टेंट है कि सत्रह राज्य के प्रतिनिधि सम्मिलित हुए, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो नीति आयोग के सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम हाल ही में गया उनका दौरा हुआ था, बिपार्ड में वे गए थे और गया बिपार्ड में भारत लैब की तर्ज पर उन्होंने बिहार का इस तरह का देखा जाए तो देश का पहला लैब जो है वह गया में स्थापित किया गया है और उसका नाम दिया गया है बिहार जेन नेक्स्ट लैब, ठीक है। ये ये बेसिकली एआई मॉडल के आधार पर काम करता है। और इसके साथ साथ इन्होंने गया में डाटा ड्रिवन गवर्नेंस संबंधी सम्मेलन में भी भाग लिया था, जिसमें देश के लगभग 19 राज्यों के प्रतिनिधि सम्मिलित हुए थे। तो काफी महत्वपूर्ण है, आपसे पूछा जा सकता है कि भारत लैब की तर्ज पर हाल ही में बिहार जेन नेक्स्ट लैब का उद्घाटन नीति आयोग के सीईओ के द्वारा कहां पर किया गया, बिहार के किस जिले में किया गया, तो आप लोग याद रखेंगे गया जिले में। अगला है आठवीं महिला hockey Asian champions Asian champions trophy, बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ऐसा आयोजन जो है वह बिहार में किया जा रहा है। आठवीं महिला हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी, इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा? बिहार में खेल अकादमी राजगीर में 11 से 20 नवंबर के बीच में इसका आयोजन होगा। और महत्वपूर्ण यह है कि इसमें छह देश हिस्सा लेंगे। कौन कौन छह देश है, तो हमने दो दो का पेयर याद यहाँ पर कर दिया है आपको याद करने के उद्देश्य से। एक पेयर में भारत चीन, दूसरा जापान दक्षिण कोरिया और तीसरा मलेशिया थाईलैंड, ये सब पड़ोसी देश हैं, ठीक है। भारत चीन, जापान दक्षिण कोरिया, मलेशिया थाईलैंड, ये छह देश जो हैं वह महिला हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी में हिस्सा लेंगे। जो भारतीय टीम है, भारतीय टीम के कप्तान कौन होंगे? सलीमा टेटे, ठीक है। महिला हॉकी टीम है तो भारतीय टीम के कप्तान सलीमा टेटे होंगी। शुभंकर कौन? तो शुभंकर गुड़िया को बनाया गया है, ठीक है। तो अब पूछा जा सकता है कि शुभंकर क्या है, तो गुड़िया। अब आइए ट्रॉफी गौरव यात्रा, आठवीं महिला हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी है तो इसके लिए जागरूकता के लिए ट्रॉफी गौरव यात्रा का आयोजन किया जा रहा है। ट्रॉफी जो गौरव यात्रा है यह 14 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर के बीच इसका आयोजन होगा और 11 नवंबर से आपका महिला हॉकी एशियन चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन प्रारंभ होगा, वह कार्यक्रम शुरू होगा, ठीक है। तो ट्रॉफी गौरव यात्रा 14 अक्टूबर से लेकर 10 नवंबर के बीच में, 14 अक्टूबर को बिहार के मुख्यमंत्री माननीय नीतीश कुमार के द्वारा इस इसको हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया ट्रॉफी गौरव यात्रा को, और यह बिहार के सभी 38 जिलों से गुजरेगी। इसके अलावा बिहार के बाहर के भी कुछ राज्य शामिल है, वहां से ट्रॉफी गौरव यात्रा गुजरेगी। ठीक है, तो कौन-कौन देश हिस्सा लेंगे, कब से इसका आयोजन होगा, कहां पे आयोजन किया जाएगा, शुभंकर का नाम क्या है, भारतीय टीम के कैप्टन कौन होंगे, ट्रॉफी गौरव यात्रा कब से कब तक और किसके द्वारा इसको हरी झंडी दिखाई गई। तो ये सभी प्रश्न जो है अपने आप में सत्तरवीं bpsc prelims के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। बिहार की ग्राम कचहरियां न्याय देने के मामले में देश में शीर्ष स्थान पर है, यानी कि बिहार की जो ग्राम कचहरियां हैं वह सबसे ज़्यादा न्याय प्रदान करने में टॉप रैंक पर है। देश के अन्य राज्यों की तुलना में सबसे बेहतर प्रदर्शन बिहार की ग्राम कचहरियों के द्वारा किया जा रहा है। ठीक है, अगर देखा जाए तो दीवानी मामले में 93.7% और फौजदारी मामले में 93.60% मामले का निष्पादन किया गया। बहुत महत्वपूर्ण है। बिहार की ग्राम कचहरियां न्याय देने के मामले में देश में शीर्ष स्थान पर है। अगर दीवानी मामला आता है, मान लेते हैं कि उदाहरण के लिए अगर कोई 100 मामले ग्राम कचहरी में रजिस्टर्ड किया गया बिहार के किसी भी ग्राम कचहरी में, और अगर वह फौजदारी मामले से संबंधित है तो 100 में से 93.6% मामले का निष्पादन किया गया, और अगर फौज दीवानी मामले से संबंधित है तो 93.7%, फौजदारी जो है 93.60% मामले का निष्पादन किया गया। तो बहुत महत्वपूर्ण है। हाल ही में मुख्यमंत्री ने किस जिले में चार सौ चौरानवे करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास किया है? तो बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार के सुपौल जिले में चार सौ चौरानवे करोड़ की 211 परियोजनाओं का शिलान्यास किया गया। चलिए, यह टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा बिहार के 9 जिलों में खनिज भंडार के अवशेष चिन्हित किए गए हैं। तो इन 9 जिले के साथ साथ कौन से खनिज कहाँ पे मिला, कौन से खनिज के अवशेष कहाँ पे उपलब्ध हैं, इसके प्रमाण मिले हैं, इसे आपको पूरी तरीके से रट जाना होगा। जैसे नालंदा डिस्ट्रिक्ट, नालंदा में सफ़ेद अबरक, आरा चूना पत्थर एवं सिलिका, नवादा आंशिक सोना, गया अबरक, Begusarai black clay, Munger biotite, granite, slate, अबरक, क्वार्ट्स और kyanite, Banka granite pegmatite, Jamui granite quartzite, fault breccia, Bhagalpur तांबा एवं जस्ता। ठीक है, तो बिहार के 9 जिलों में हाल ही में खनिज भंडार के अवशेष मिले हैं। इन 9 जिलों का नाम और उसके साथ साथ कौन से खनिज भंडार कहाँ पे मिले हैं, इसे आपको याद करना होगा। फिर से एक बार हम लोग देख लेते हैं। नालंदा जिले में सफ़ेद अबरक, आरा चूना पत्थर एवं सिलिका, नवादा आंशिक सोना, गया अबरक, Begusarai black clay, Munger biotite, ग्रेनाइट, स्लेट, अबरक, क्वार्ट्ज और kyanite. Banka granite pegmatite, Jamui granite quartzite fault breccia, Bhagalpur तांबा एवं जस्ता। तो ये नौ जिले में खनिज भंडार के अवशेष हाल ही में चिन्हित किए गए हैं, तो उसे आप लोग ध्यान देंगे। अगला है बिहटा पटना में राज्य के पहले ड्राई पोर्ट एवं इनलैंड कंटेनर डिपो की शुरुआत की गई है। बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। राज्य का पहला ड्राई पोर्ट और इनलैंड कंटेनर डिपो की शुरुआत कहां पर की गई? बिहटा पटना में की गई है। यहां तैयार नब्बे कंटेनरों की पहली खेप किस देश को निर्यात की गई? तो रसिया को निर्यात की गई है, ठीक है। इससे भारत बिहार में देखा जाए तो निर्यात वृद्धि को प्रोत्साहन मिलेगा ड्राई पोर्ट के बन जाने से, ठीक है। तो राज्य के पहले ड्राई पोर्ट और इनलैंड कंटेनर डिपो की शुरुआत बिहटा पटना में की गई। यहां से तैयार किए गए नब्बे कंटेनर की पहली खेप जो है वह रसिया को निर्यात की गई है। पीएमसीएच के माइक्रोबायोलॉजी विभाग स्थित एचआईवी लैब को एनएबीएल से मान्यता प्राप्त हुई है और सबसे महत्वपूर्ण है कि एनएबीएल से मान्यता प्राप्त करने वाला यह राज्य का सरकारी लैब बन गया है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान देंगे पीएमसीएच का जो माइक्रोबायोलॉजी विभाग है, माइक्रोबायोलॉजी विभाग के अंतर्गत एचआईवी लैब जो है उससे एनएबीएल से मान्यता मिली है और एनएबीएल से मान्यता प्राप्त करने वाला राज्य का पहला सरकारी लैब बन गया है। नीति आयोग की एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2023-24 के अनुसार बिहार में प्रारंभिक शिक्षा के लिए दाखिले का प्रतिशत 97 परसेंट है। बहुत महत्वपूर्ण है। बिहार में जो प्राइमरी एजुकेशन है, प्राइमरी एजुकेशन में दाखिले के लिए जो परसेंट अगर देखा जाए बिहार का तो 97 परसेंट दाखिला जो है वह प्राइमरी स्कूल में हो जा रहा है। यानी कि 100 बच्चे अगर हैं तो 100 में से संतानवे बच्चे प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल में अपना नामांकन दर्ज करा लेते हैं, ठीक है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस स्तर पर देखा जाए तो काफ़ी ग्रोथ देखने को मिली है। अगर 2020-21 का डेटा हम लोग देखें एसडीजी इंडिया इंडेक्स नीति आयोग का, तो 2020-21 के डेटा के अनुसार यह प्रतिशत 86.5 परसेंट था और 23-24 के डेटा में यह बढ़कर 97 परसेंट हो चुका है, ठीक है। तो नीति आयोग के द्वारा जो एसडीजी इंडिया इंडेक्स 2023-24 जारी की गई है उसमें बिहार में प्रारंभिक शिक्षा के लिए दाखिला का जो प्रतिशत है वह 97 प्रतिशत है। यानी कि पूर्व में 20-21 में जो 86.5 परसेंट था उससे बढ़कर 23-24 में 97 परसेंट हो चुका है। अगला है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का जिलावार रैंकिंग। हाल ही में रैंकिंग जारी की गई है राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का, ठीक है, जिलावार रैंकिंग। इसमें फर्स्ट नंबर पे बांका आता है, बांका ने स्कोर किया है 56.80। दूसरे नंबर पे शेखपुरा है, शेखपुरा ने 51.33 स्कोर किया। अररिया सबसे लास्ट में है 20.9 स्कोर किया, ठीक है। तो आप लोग याद रखेंगे टॉप और बॉटम, ये दोनों याद रखेंगे। तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा जिलावार रैंकिंग जारी की गई है, उसमें पहले नंबर पे है बांका, दूसरे नंबर पे है शेखपुरा और लास्ट अड़तीसवें नंबर पे है अररिया। पटना जीपीओ में विदेशी डाकघर खोलने की घोषणा की गई है। कहां पर की गई है घोषणा विदेशी डाकघर खोलने की? तो पटना जीपीओ में।
अगला है सबौर विजय, काफी महत्वपूर्ण। आपसे डायरेक्ट यही पूछ सकता है कि हाल ही में चर्चा में रहा सबौर विजय किस फसल की किस्म है, ठीक है। तो सबौर जो है वह धान की हाइब्रिड प्रजाति है, ठीक है। तो सबौर विजय धान की हाइब्रिड प्रजाति है जिसका विकास बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के द्वारा किया गया है। अगला है स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम 2024। स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम 2024 जिसका आयोजन 17 सितंबर से 2 अक्टूबर यानी कि 15 दिन के हर साल इसका आयोजन किया जाता है, प्रत्येक वर्ष 15 दिन के लिए, ठीक है। 2 अक्टूबर चूंकि उसी दिन देखेंगे तो स्वच्छ भारत अभियान को लॉन्च किया गया था गांधी जयंती के अवसर पर, ठीक है। तो जो उसके प्रीवियस 15 डेज होते हैं उसमें प्रत्येक वर्ष स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। तो स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम 2024 में जन भागीदारी एवं कचरा इकाइयों की ओर से की गई सफाई में बिहार को प्रथम स्थान मिला है, ठीक है। काफी महत्वपूर्ण है। स्वच्छता ही सेवा कार्यक्रम में जन भागीदारी के मामले पर देखा जाए या कचरा इकाइयों की ओर से की गई सफाई के मामले में देखा जाए, बिहार को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। ई श्रम पोर्टल के अनुसार बिहार शिक्षा क्षेत्र में रोजगार के मामले में तीसरे स्थान पे है। पहले स्थान पे है यूपी, दूसरे स्थान पे है वेस्ट बंगाल और बिहार जो है शिक्षा के क्षेत्र में रोजगार के मामले में तीसरे स्थान पर है। अगला है राज्य का पहला ग्लूकोनाइट का खदान कहाँ पर मिला है? राज्य का पहला ग्लूकोनाइट का खदान, तो राज्य का पहला ग्लूकोनाइट का खदान रोहतास में मिला है। हाल ही में मोकामा के मसूर को जीआई टैग के लिए प्रस्ताव भेजा गया है। मोकामा के मसूर को जीआई टैग के लिए प्रस्ताव भेजा गया है। वहां पर देखेंगे तो मोकामा में केवाल मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। पूरा अगर मोकामा टाल का एरिया देखेंगे तो पूरे मोकामा टाल के एरिया में एक लाख छह हजार दो सौ हेक्टेयर में दलहन की खेती होती है और इस दलहन में से सत्तर हजार हेक्टेयर में मसूर की खेती होती है, यानी कि लगभग टोटल एक लाख हेक्टेयर में दलहन की खेती की जाती है, उनमें से सत्तर हजार हेक्टेयर में मसूर की खेती की जाती है। और इसी मोकामा के मसूर को जीआई टैग के लिए प्रस्ताव भेजा गया है और उम्मीद है कि हाँ जल्द ही इसे जीआई टैग प्रदान कर दिया जाएगा। अगला है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के पास अत्यंत दुर्लभ सांप मिला है। इस सांप को कोरल रेड कुकरी सांप के रूप में नामकरण किया गया, ठीक है। कोरल रेड कुकरी सांप, इसका वैज्ञानिक नाम ओलिगोडोन खेरिएंसिस है। इसका जो कलर इसका देखा जाएगा सांप का तो नारंगी लाल रंग मिक्स है इस सांप का कलर, ठीक है। तो नाम क्या है? कोरल रेड कुकरी सांप। कहाँ पर इसे देखा गया है? तो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में 136 साल पहले इसे दुधवा नेशनल पार्क में भी देखा गया था, ठीक है। तो Valmiki tiger reserve coral red kukri सांप, वैज्ञानिक नाम है ओलिगोडोन खेरिएंसिस, ला, नारंगी लाल रंग इसका कलर है। अगला है बिहार में चार सीटों पर उपचुनाव हो आयोजित की जा रही है, ठीक है। जो उपचुनाव जिन चार सीटों पर आयोजित किए जा रहे हैं उनमें तरारी, इमामगंज, रामगढ़ और बेलागंज, ये चार डिस्ट्रिक्ट जो है वह विधानसभा की इन चार डिस्ट्रिक्ट पर उपचुनाव आयोजित किए जा रहे हैं।
अगला है, हाल ही में पटना हाईकोर्ट में दो नए न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई है और इन दोनों नए न्यायाधीशों की नियुक्ति के पश्चात बिहार में कुल अब तक 35 न्यायाधीश हो चुके हैं। बिहार में न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या 53 है, लेकिन इन दो न्यायाधीशों को मिलकर बिहार में अभी कितने हैं? पटना हाईकोर्ट में 35 न्यायाधीशों की नियुक्ति हो चुकी है। ठीक है, तो पटना हाईकोर्ट में टोटल कितने न्यायाधीश हो सकते हैं? तिरपन। और वर्तमान समय में इन दो न्यायाधीशों की नियुक्ति के पश्चात पटना हाईकोर्ट में कुल कितने न्यायाधीश हो चुके हैं? पैंतीस। अब दो नए न्यायाधीश जिनकी नियुक्ति की गई हाल ही में, उनका नाम है शशि भूषण प्रसाद सिंह और एक है अशोक कुमार पांडेय। ठीक है, तो इन दोनों को मिलाकर हो चुके हैं टोटल न्यायाधीशों की संख्या पैंतीस। तो आप लोग याद रखेंगे, वर्तमान समय में हो सकता है कि पूछा जाए कि कुल न्यायाधीशों की संख्या पटना हाईकोर्ट में कितनी है तो पैंतीस, और स्वीकृत पद कितना है तो तिरेपन। तो दोस्तों इस प्रकार से बिहार का करंट अफेयर अक्टूबर महीने की डिस्कशन समाप्त हुआ। इसके पूर्व में सत्तरवीं bpsc prelims के लिए जनवरी 2024 से लेकर जब तक एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जाएगी, यानी कि नवंबर तक का पूरा करंट अफेयर का वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल ISPCS Centre पर अवेलेबल है। एक सेपरेट प्लेलिस्ट है, वहां से सारे महीने का वीडियोस आप लोग देख लें। प्रतियोगिता दर्पण का शॉर्ट नोट्स हर एक महीने का अवेलेबल है, बिहार करंट अफेयर का हर एक महीने का वीडियो वहां पर अवेलेबल कराया जा रहा है। और अगर आप लोग नए हैं तो यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हमारे Telegram group at the rate ISPCS Centre को भी आप लोग ज्वाइन कर लें, जहां पर bpsc के प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी से संबंधित मटेरियल, मटेरियल्स और गाइडलाइंस आप सभी को निःशुल्क प्रोवाइड किए जाते हैं। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।